नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारे निउस में आपका स्वागत है खब्रोक्योर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार इंटर्मीडियर परिक्षा दो हजार चौबस के लिए आविदन फॉर्म भरने की आज आखरी तारीक पित्रे पक्ष मेला को लेकर सीयम नितीश ने दिया ये नरदेश बिहार के लोगों को दिल्ली जाने में होगी परिशानी विद्ध प्राडमभिक सिक्षक मुल्यांकन दक्षता परिक्षा का आविदन नहीं किया तो होगी कारवाई वर्ड कप में टीम इंडिया को लेकर एबी डिवीलियर्स ने कीप हविश्यवानी इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की उर्वस्तार से बिहार इंटर्मीडियर परिक्षा दो हजार चौबस के लिए आविदन फॉर्म भरने की आज आकरी तारीक अगर आप भी उन शात्रों में से हैं जिन्होंने अब तक बिहार विद्याले परिक्षा समीती त्वरा आयुजित की जाने वाले इंटर्मीडियर वार्षिक परिक्षा दो हजार चौबस के लिए आविदन फॉर्म नहीं भड़ा है तो यहाँ खबर आपके लिए है बतादे कि इस परिक्षा के लिए आविदन फॉर्म भरने की आज अंतिम तारीक है ऐसे में इस परिक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थियों को आविदन करने के लिए बिहार बोर्ड की ओफीसियल वेबसाइट www.seniorsecondary.biharboardonline.com पर जाकर आविदन करना होगा पतादे कि बोर्ड की ओर से इंटर्मीडियेट वार्सिक परिक्षा 2004 में शामिल होने वाले विद्यार्थियों का मूल सूची करन प्रमान पत्र भी बोर्ड की वेबसाइट पर अप्लोड कर दिया गया है मालम होगी परक्षा में भाग लेने वारे चात्रों के लिए दो प्रकार के आविदन फॉर्म को पोर्डल पर अप्लोड किया गया है जो की दो खंडों में है जिसमें से एक खंड में क्रमांक एक से सत्रह तक विद्यार्थियों के डिटेल्स पहले से भड़े हुए हैं जिसमें विद्यार्थियों के द्वारा कोई बदलाव नहीं करना है तो आई खंड दो में 18 से 35 तक के विद्यार्थी के द्वारा डिटेल्स भड़े जाएंगे पितरी पक्ष मेला को लेकर सीम नितीस ने दिया ये निर्देश पीते दिन मुख्य मंत्रे नितीश कुमार गया पहुंचे जहां उन्होंने पितरी पक्ष मेले के दोरान यहां आने वाले श्रधालूओं को किसी तरह की कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए उन्हें सभी तरह कि सुविधा मिलनी चाहिए इसके लावा श्रधालूओं के लिए आवास की भी बहतर व्यवस्था होनी चाहिए उन्होंने कहा कि घाट, मंदिर, वेदी, तालाब और पूरे शहर की साफ सफाई की बहतर वेवस्था रखने तिथा सुरक्षा को लेकर विशेस सतरक्ता बरतने का नर्देश दिया गया है इस बार पित्री पक्ष मेले में बड़ी संक्या में श्रत धालू आ सकते हैं उन्होंने बोध गया महाबोधी परिसर के पास स्थित मुचलिन सरोवर को विक्सित और सुन्दर बनाने का नर्देश दिया है आपकी जानकारी के लिए बता दे के स्वर्श पित्री पक्ष मेले का आयूचन 28 सितंबर 2023 से सुरू हो रहा है जो की 14 अक्टूबर 2023 तक चलेगा गांधी जेनती के मौके पर राजधानी के गांधी मैदान में होगा हला बोल दो अक्टूबर को गांधी जेनती के मौके पर प्रदेश मुख्या संग के निततु में बिहार के राजधानी पटना के एतिहासी गांधी मैदान में बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार और देश के प्रधान मंतरी नरंदर मोधी के खिलाफ महापंचायत का आयूजन क प्रदेश मुख्या संग के ओर से यह फैसला लिया गया है कि वह अपनी 1903 मांगो पर आंदोलन तेज करेंगे इसके लावा गांधी मैदान में महापंचायत के बाद आंदोलन मुख्या केंद्रे ग्रामीन विकास मंतरी विकास सिंग बिहार के ग्रामीन विकास मंतरी प्रदेश मंतरी श्राइती राज संस्थाओं के कामकास ठप है लेकिन इसके बावजूद भी सरकार हम पर ध्यान नहीं दे रही आयोग ने सक्षा विभाग को पत्र ना लिखने की दी सलारा राज्ये के सक्षकों को प्रमान पत्र सत्यापन के काड़े में लगाने को लेकर बिहार सरकार के सक्षा विभाग के अपर मुख्य सचीव के के पाठक के द दÓरा बिहार लोकसेवा आयोग के खिलाफ आपत्ती जताई गई थी और कहा गया था कि सक्षकों को इस कारे से मुक्त किया जाय जिसके बाद आयोग के चेर्मैन के दोरा सोशल मीडिया पर बिना कि का नाम लिए के के पाठक पर निशाना साधा गया था वहीं अब बिहार लोग सिवा आयोग के सचीव रवी भूशन के द्वारा माध्यमिक सक्षा निदेशक को एक पत्र लिखा गया है जिसके माध्यम से आयोग के ऊर से विभाग को यह हिदायत दी गई है कि अभियर्थियो के सच्छा विभाग को इन सब प्रावधानों का पता होने के बाद भी बिना प्रमान पत्रों के सत्यापन के ही आयोग से नुसंसा की अप्रेक्षा की जा रही है अगले 24 घंटे में इन जिलों में होगी भारी बारिश इन दिनों राजी में वर्सक असलसला जारी है बीदे की मौसम विभाग के नुसार आज पटना समीत राजी के अन्य जिलों में हलकी वर्षा मेघगरजन व वजरपात की संभावना जताई गई है अगले 24 घंटे के दौरान बकसर भोजपूर नालंदा जहानाबास सेकपूरा नवादा भागलपूर मुंगेर पुरवी चमपार बिहार बोर कोचिंग में दाखिले के लिए परिकषा इसदन बिहार बोर की वर्ष शुड़ू किये जाने वाले इंजिनेरिंश मेडिकल के तयारी के कोचिंग में नमांकन के लिए होने वाली परिकषा कायोचन 17 सितमबर 2023 को आयूजित क्या जाएगा बतादी की पहले यह जिसे अब बढ़ा कर 17 सितंबर 2023 कर दिया गया है वहें इस परिच्छा के लिए प्रवेश्पत्र 12 सितंबर को जारी किया जाएगा ऐसे में स्तंबंदित अभ्यर्थी बोर्ड की वेबसाइट coaching.biharboardonline.com पर जाकर अपना प्रवेश्पत्र डाउनलोड कर सकते हैं बता दे कि मैट्रिक परिच्छा 2023 में अच्छे अंक लाने वाले छात्रों को बिहार Board Coaching में दाखिले के लिए यह मौका दिया गया है छात्रों के लिए गैर आवास यह coaching होगा बिहार के लोगों को दिल्ली जाने में होगी परिशानी अगर आप इन तीन दिनों के अंदर दिल्ली जाने की सोच रहे हैं तो यहां खबर आपके लिए है बता दे कि इन तीन दिनों के दौरान विहार से दिल्ली जाने वाले लोगों को थोड़ी परिशानी का सामना करना पर सकता है क्योंकि नई दिली में होड़ ही जी भी समिट के कारण नई दिली से प्रस्थान करने वाली ट्रेनों का पड़िचालन आनंद विहार अथवाग गाजियाबाद से ही करने का नड़ने लिया गया है बता दे कि 11 सितंबर तक राजिंदर नगर टर्मिनल से प्रस्थान करने वाली एक दो तीन शुने नो राजिंदर नगर तेजस राजधानी एक्सप्रस को नई दिली के बजाए गाजियाबाद तक ही ले जाया जाएगा वहीं ड्रिबुगर से आने वाले एक दो चार दो तीन गोहाटी राजधानी को भी गाजियाबाद तक ही ले कर जाया जाएगा और यहीं से वापसी भी होगी राजिंदर नगर तेर्मिनल से नई दिली जाने वाली एक दो तीन नौती संपुन क्रांती एक्सप्रस को आनन्द विहार तक ले कर जाया जाएगा इसके लावा नई दिल्ली हावडा पुडवा एक्सप्रेस स्रमचीवी एक्सप्रेस वा मगद एक्सप्रेस को भी आनंद विहार तक ही ले कर जाया जाएगा दानापूर मंडल से गुजरने वाली सोलर ट्रेने रद सिकंदराबाद मंडल के काजी पेट बलहर साह रेलखन के स्टेशनों के बीच तीसरी रेल लाइन के होड़े कारियों को देखते वे दानापूर मंडल से गुजरने वाली सोलर ट्रेनों के पड़िचालन को रद कर दिया गया है जिनमें गारी संख्या 63259 या 326 दानापूर SMVB बेंगलुडू स्पेशल गारी संख्या 63247 और 33248 दानापूर SMVB बेंगलू स्पेशल गारी संख्या 66509, 6651 बेंगलूर स्पेशल गारी संख्या 63251 और 33252 दानापूर SMVB बेंगलू स्पेशल गारी संख्या हैदराबाद पेटनाय स्पेशल और गारी संख्या शुने 5271 और सुने 5272 मुझे पर पूर यश्वन पूर स्पेशल ट्रेंज तामिल हैं। करन भी मांगा जाएगा बता दे कि SCERT के अनुसार दुत्य दक्षता परिक्षा में 3000 सक्षकों को परिक्षा में शामिल होना है इसके लिए आविदन कितिती 9 सितंबर तक है लेकिन अब तक 400 सक्षकों के द्वारा ही फॉर्म भड़ा गया है ऐसे में अब SCERT के द्वारा दन नहीं कर पाये थे जिसके बाद सक्षकों को ने दोबारा परिच्छा देने के लिए मौके की मांग की थी जिसको देखते वे उन्हें दूसरा मौका दिया गया है C.M. नितीश कुमार G.B.S. जिनर में शामिल होने के लिए पहुँचे दिल्ली आज सुबह 10.45 बज एपियार के मुखे मंतरे नितीश कुमार G.B.S. मिटिंग में शामिल होने के लिए दिल्ली के लिए रवाना हुए वहीं वह रात्री में राश्चरपती द्रॉपदी मुर्मुर के आमंतरन पर G.B.S. के रात्री भोज में भी सिरकत करेंगे बतादे कि C.M. नितीश के साथ दिल्ली जाने बालों में मंतरी संजय जाभी उनके साथ मौजूद रहे मालम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के नुसार C.M. नितीश आज रात 11 बजे तक पठना लौट आएंगे जग्दानंद के खिलाफ इस कारण दर्च हुआ मुकदमा बिहार के सत्ता रूर पार्टी राजट के बिहार प्रदीश अध्यक जग्दानंद प्रसाथ सिंग के खिलाफ उनके द्वारा सनातन धर्ण को लेकर दिये गए विवादत बयान को लेकर नालंदा जिले के मुख्याले बिहार सरीफ के मतुरिया मुखला निवासी विरेश पांडे द्वारा मुख्य नयाएक दिन्दादिकारी के नयायाले में उनके खिलाफ परिवाद दायर करवाया गया है जिस पर सुनवाई करने की तारीक 11 ओक्टूबर को नरधालित की गई है आपके जानकारी के बता दे कि जगदानंत तरसाथ सिंग के द्वारा सनातन धर्म को लेकर विवादत बयान देते वे कहा गया था कि तीका लगाने वाले लोगों के कारन देश गुलाम हुआ है इसके साथ ही कई अन्य बाते भी कहीं जिसे सुनकर सनातन धर्म मानने वाले लोगों के बीच हलचल मच गई और इसका विरोध किया जाना शुरू हो गया विपक्षी पार्टियों के गडबंधन के इंडिया नाम पर प्रशान किसोर का बया आपकी अपनी भावना हो सकती है के ठीकली ठीक है की नहीं नाम उन्होंने जो रखा हो वो statistically smart move है कि अपने आपको इंडिया बतार देना अपने अलायंस को इंडिया बता देना या बताने की कोशिश करना किसी की जीत हार नहीं होती है देश की जंता इससे ज़्यादा समझदा सिए मिकुले मंतरी एवं राजिस सभा सद्श्य सुसील खुमार मोधी के द Sulli सच्छë विभात खुले कर निदीश कुमार को आरिं हाथ हो लिया गया और नि कक्राओ expert के तरफ से एक तरफ जहाँ दलित समुदाई से आने वाले राजिपाल राजिंदर विश्वनात आलेरकर को अपमानित करने पर तुले हैं तो वहीं दूसी तरफ सक्षा में बधाली को लेकर जेडियू को आईना देख रहे हैं। वर्ल कप में टीम इंडिया को लेकर एबी डिविलियर्स ने की भविश्यवानी। भारत ने विश्वकप के लिए अपनी 15 सदस्तिय टीम का अलान कर दिया है। वह उसी तरह खेलते हैं जैसे मैं T20 क्रिकेट में खेला करता था। वह उने विकेट कीपर बल्लेबाज संजू सैमसन को लेकर कहा कि IPL 2023 में RCB के लिए चिन्ना स्वामी स्टेडिया में सैमसन की 92 रंकी आबादी पारी के दौरान में मैदान में मौझूद था। जिसमें गींद हर तरफ उर्ते वे जा रही थी और उने कहा कि संजू सैमसन के पास सभी तरह के सोट्स खेलनी की छमता है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल कीमत 153 रुपे निर्धारित की गई है। पूछे के सवाल का जवाब दिया है। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है। आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें। और साथ ही अगरा आप यूटूब से देख्रें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगरा आप फेस्बूक से देख्रें तो पेस को फॉलो करना ना भूले। झाल झाल ऑर आप तो आप वालो को फॉलो करना यूटूब से देख्रें बने रहें।